उत्रप्रदेश की राजुनीती में फिलहाल एक नाम है जो काफी ज्यादा सुनने में आ रहा है वो नाम अपना दल की अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल का है अनुप्रिया पटेल जो लगातार भारतिय जंता पार्टी को अपना समर्थन देती आई हैं भारतिय जंता पार्टी के साथ मिलकर यूपी में चुनाव लड़ती हैं वो अनुप्रिया पटेल इन दनों काफी ज्यादा सुर्खियों में हैं अपने परिबार के साथ मतभेत को लेकर इसकड़ी में आज हम आपको अनुप्रिया पटेल के पती आशीश पटेल के बारे में बताने जा रहे हैं इंजीनियरिंग की नौकरी छोड़कर राजनीती में आए आशीश पटेल अपनी राजनीतिक पारी को काफी सफलता के साथ आगे पढ़ा रहे हैं आपको बता दे पेशे से इंजीनियर आशीश पटेल के साथ साल 2009 में श्रादी के बाद अनुप्रिया पटेल के राजनीतिक करियर पर विराम लगने की संभावना जताई जा रही थी मगर ये आशंका गलत साबित होई आशीश पटेल ने सरकारी कामकाच की तमाम व्यवस्थाओं के बाद भी समय निकाल कर अपनी पतनी को राजनीति के अखाडे में सक्रिय भूमी का निभाने के लिए उत्साहित किया इतना ही नहीं अनुप्रिया पटेल की राजनीती में आशीश काफी मदद भी करते रहे साल 2012 में अनुप्रिया पटेल वारनसी जिले के रोहनिया सीट से चुनावी मैदान में थी पती आशीश के कुशल रन्नीती का परिणाम ही रहा कि सपा की लहर के बावजूद अनुप्रिया बड़े अंतर से इस सीट पर जीत गई साल 2014 में UPS सरकार को सत्ता से बेदखल करने के लिए प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी की अगुआई में भारतिय जनता पार्टी ने रन्नीती बनाई यहां अपना दल का BJP से गठ बंधन हुआ इस गठ बंधन में अपना दल को दो सीटे मिली आपको बता दे मिर्जापूर सीट पर अनुप्रिया पटेल ने चुनाव लड़ा और अनुप्रिया पटेल के लिए केमपेनिंग उनके पती आशीश पटेल ने की आपको बता दे आशीश पटेल ने अपनी पतनी अनुप्रिया पटेल का साथ दिया और अपना दल सोने लाल के नाम से एक नए दल की स्थापना की साल 2017 में आशीश पटेल अध्यक्ष बने पार्टी को खड़ा करने और उसको सफलता दिलाने में अनुप्रिया पटेल के पती ने काफी महत्वपूर्ण भूमी का निभाई आपको बता दे जहां पार्टी का चहरा हमेशा से अनुप्रिया पटेल बनी नहीं तो वहीं परदे के पीछे रणनीती बनाने के लिए आशीश को महारत हासिल हुई आशीश ने हर बार पार्टी में अपने पैतरे से जोश भड़ा राश्ट्रिय अध्यक्ष बनने के सिर्फ छे महीने के अंदर साल 2017 के विधानसभा चुनाव में अपना दल उतरी और इस पार्टी को भारती जनता पार्टी के साथ गजबंधन में 12 में से 9 सीटों पर सफलता भी मिली आशीश पटेल ने उत्तरप्रदेश में कॉंग्रेस जैसे राश्ट्रिय दलों को पीछे छोड़ दिया और अपना दल को मजबूत किया आशीश स्वीकार भी करते हैं कि पहली बार उनके सक्रिय राजनीती की शुरुवात हुई उसमें उनकी पत्मी का बहुत बड़ा हाथ है और अनुप्रिया पटेल हमीशा ये दावा करती हैं कि राजनीती के अखाडे में उनका दल जो इतना मजबूत हुआ है इसमें उनके पती ने काफी महत्वपूर्ण भूमी का निभाई है नेक्स्ट युनाइन न्यूस नेशन की रिपोर्ट